दूस्तों ये मोटिवेशनल वीडियो जो है आप लोग को सुनना चाहिए क्योंकि सोई वही उर्जा को ये जालाने की कोईस्ट करता है तो इस वीडियो को वान पताव देखिएगा जो लोग ये कहते हैं न मैं ठीक हो कुछ नहीं हुआ है इस मुश्किल को कोई तो सुलजा दे किसी को भुला कैसे जाता है कोई तो बता दे दुनिया में सब कुछ ठीक हो जाए अगर लोग एक दुसरे के बारे में नहीं एक दुसरे से बोलना सीख जाए तो आज कल दुनिया इसी हो गई है जब किसी की इंदगी में नए लोग आते हैं तो ओ पुराने लोगों की एहमियत ही भूल जाते हैं आंसो चाहे इंसान के हो या जानवर के हो लेकिन ये बाहर जब ही आते हैं जब दिल में बेंतिहां दर्द होता है जिल लोगों को रिष्टे की गदर होती है न ओ मानने से मान जाते है और चोटी सी चोटी बात पर भी रिष्टे तोड़ देते हैं बाते कम करो और काम बढ़े करो क्योंकि आज कर लोगों को सुनवाई कम और दिखाए जारा देता है विश्वास और प्रेम दोनों ऐसी चीजी हैं जो हो जाय तो तूडती नहीं और जो अगर तूट जाय तो होती नहीं क्योंकि इन दोनों में से एक को भी जवर्दस्ती नहीं किया जा सकता है गहमन बहुत भूखा होता है और इसकी पसंदीता खुराक है हमारे रिष्टे दिल में बुराई रखके जुबान का मीठा बनाना मुझे नहीं आता है जिसको अपनाया दिल से अपनाया और इसको छोड़ा दिल से छोड़ा जोस्तों इस कहानी का मतलब आप लोग अर्दन गालिएगा उसके बाद आपको क्या करना है लाइप में बहुत जरूरी है जानना कहा जाता है स्रीमत भागवत गीता सिर्फ एक धर्म के लिए नहीं है बलकि इसे धर्ति के हर इंसान को पढ़ना और समझना चाहिए ताकि ओ अपनी जिन्दगी में सुख सांति और सफलता को प्राप्त कर सके भगवत गीता में कुल 18 अध्याय हैं और इन 18 अध्यायों में कुल 700 लोग हैं जो सभी के लिए परपाना थोड़ा मुस्किल है इसलिए आज के इस बेहद ही खास वीडियो में हम भगवत गीता के 111 विचा का सही मतलब समझ पाएंगे इसलिए इन विचारों को आप हर सुबह सुनो दोस्तों इस वीडियो को देखने से आपकी घर में आपको सुख सांति और जो भी करने के इच्छा है आप असानी से कर सकते हैं इसलिए मैं चाहता हूं आप लोग मेरे चैनल के प्रस्क्राइब कर करते हैं मनुस को परिणाम की चिंदा किये बिना लोब लालच बिना एयों निस्वार्थ और निस्पच्छ होकर अपने कर्टप्यों का पालन करना चाहिए यहां दोस्तों बहुत ही जरूरी है इस सब जानना जिस तरह से प्रकास की योती अंधेरे में चमकती है ठीक उसी पर सत्य भी चमकता है इसलिए मनुस को हमेशा सत्य की रह पर चलना चाहिए जिस मनुस के अंदर ग्यान की कमी और इस्वर में द्रदा नहीं होती ओं मनुस जीवन में कभी भी आनंद और शपलता को प्राप्त नहीं कर पाता है जिस प्रकार मनुस से अपने पुराने वस्त कर रहा है, कैसे कर रहा है और क्यों कर रहा है इन सब उससे आप इतना दूर रहेंगे उतना ही आप खुश रहेंगे समझदार व्यक्ति जब सμबन्द निभाना बन्द कर देता है तो समझे लेना उसकी आतमे सम्मान को कहीं न कहीं छिस आउसिक पहुँची है, मौ उसी का करो, जिस पर आपका अधिकार है, जिस पर आपका अधिकार ही नहीं है, उसका मौ भी नहीं करना चाहिए, जो दुसरों की तकलीपों को समझते हैं, जिन में दया है, दिल से अच्छे हैं, उन्हें दोबारा जन में लेना नहीं पड़ बाहे